हेलो एवरीवन, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब परिवार RAJASTHAN CLASSES पर। एक बार पुनः मैं आदर्श कुमावत आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आइए दोस्तों, अपन इंडिया जीके में भी पॉलिटी के कुछ क्वेश्चन हल करने वाले हैं और ये क्वेश्चन दोस्तों आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि दोस्तों पॉलिटी से संबंधित भी आपको दो तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में, ठीक है। तो चलिए सुपर फास्ट करेंगे बिना टाइम वेस्ट किए। यहाँ पर आपको एडवांस भी कम ही बताने की कोशिश करूँगा और सुपर फास्ट करूँगा। आपको ये देखना है कि आप कितने प्रश्न इनमें से सही कर पा रहे हैं और आपको नए क्वेश्चन भी देखने को मिलने वाले हैं। तो ये क्वेश्चन मेरा कल लास्ट क्वेश्चन था आपसे 49 नंबर, और इसमें आपका सही उत्तर जो 1935 का जो भारत सरकार का अधिनियम था ना, किस निर्णय से संबंधित था? तो दोस्तों प्रांतीय स्वायत्तता से संबंधित था। सी ऑप्शन यहाँ पर आप सभी का सही उत्तर था। हालांकि काफ़ी ने ये प्रांतों में उद्योग वगैरह ये भी दिया था। तो देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है आपका 50 नंबर है। ये पूछ रहे हैं कि भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था, ये बताना है। भारत छोड़ो जो आंदोलन है ना, ये कौन से वर्ष में? 1955, 1942, 1947, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों 1942 हो जाएगा यहाँ पर आपका राइट आंसर। क्या हो जाएगा? 1942। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नंबर इक्यावन क्वेश्चन, 1905 में सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी को किसने आरंभ किया था, ये बता दीजिएगा, क्या हो जाएगा ना। देखिए आपको लगातार देखना है क्वेश्चन, बातचीत नहीं करनी है, बिल्कुल लगातार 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 है ना पढ़ना है। 1905 में सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी को किसने आरंभ किया था? तो गोपाल कृष्ण गोखले जी ने आरंभ किया था दोस्तों। किसने? गोपाल कृष्ण गोखले, ए ऑप्शन के साथ जाएंगे। दिल्ली चलो का नारा, दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था दोस्तों? सबसे पहले एम के गांधी ने, एस सी बोस ने, या फिर एल एल राय ने, या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जिन भी भाई बहन, जो भी भाई बहन बी ऑप्शन बता रहे हैं ना, चलो बी को लॉक कर देते हैं। लेकिन मुझे आप लोग ये बताओ कि एस सी बोस मतलब कि, ठीक है ना, सबको पता है ना। चलो सर अगला क्वेश्चन, किस कारण के कारण असहयोग आंदोलन जो है ना इसको फ्लॉप होना पड़ा, मतलब कि इसको बंद करना पड़ा। असहयोग आंदोलन को बंद क्यों करना पड़ा था? तो दोस्तों इसमें एक जो कांड हुआ था, जिसे हम कह सकते हैं छोरा छोरी कांड है ना, जो जो गोरखपुर में हुआ था दोस्तों, है ना, ये कांड हुआ था थाने में। तो दोस्तों ए ऑप्शन के साथ चले जाएंगे राइट आंसर। फिलहाल मैं एडवांस्ड नहीं बताने वाला, बता भी रहा हूँ भूल से, लेकिन नहीं। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सीमांत गांधी के नाम से जाने जाते हैं? क्योंकि दोस्तों उसी से जुड़े क्वेश्चन आज, ये पॉलिटी के सारे क्वेश्चन इस एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, तो मैं एडवांस नहीं बता रहा हूँ और सुपर भी कर रहा हूँ, तो आपका समय भी खराब नहीं होगा। सीमांत गांधी के नाम से जो जाने जाते हैं ना, खान अब्दुल गफ्फार खान हो जाएगा। इन्हें सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है, सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है। ओके, अच्छा, राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी दोस्तों? ये शानदार क्वेश्चन है, जानदार क्वेश्चन है। राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? मैं इसमें टाइम आपको दे रहा हूँ थोड़ा सा, तो सरोजिनी नायडू होगा, या एनी बेसेंट होगा, या सुचेता कृपलानी होगा, या इनमें से कोई नहीं। काफ़ी भाई बहन दो चीज़ों में कंफ्यूज है, ए और बी में। सरोजिनी नायडू का क्वेश्चन पूछा जाए तो ये प्रथम भारतीय महिला, प्रथम भारतीय महिला कांग्रेस अध्यक्ष कौन बनी थी? वो सरोजिनी नायडू बनी थी और राज्यपाल भी बनी थी। हालांकि अगर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला केवल पूछे तो भैया एनी बेसेंट हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा? एनी बेसेंट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन नंबर छप्पन है, आपसे पूछा ये जा रहा है कि भाई जो केंद्र राज्यों के प्रशासनिक संबंध भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद से दिए गए हैं? केंद्र राज्यों के प्रशासनिक संबंध भारतीय अनुच्छेद के कौन से, भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में दिए गए? तो दोस्तों तीन सौ बावन से लेकर तीन सौ छप्पन, ठीक है, तो सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला क्वेश्चन, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था की विशेषता क्या है? दोस्तों जाति और धर्म, क्षेत्र राष्ट्रीय हित, राष्ट्रीय हित और धर्म, जाति धर्म और राष्ट्रीय हित, तो सब इंक्लूड करेंगे हम फिलहाल। तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा जाति धर्म और राष्ट्रीय हित, डी ऑप्शन को लॉक करेंगे। ये राजनीतिक व्यवस्था की अपनी विशेषता है। चलिए तो देखिए गोवा भारतीय गणतंत्र का एक हिस्सा कब बनाया गया? गोवा है, ठीक है, गोवा, ये जो गोवा है ना, इसको भारतीय गणतंत्र का एक हिस्सा बनाया गया है दोस्तों। सबसे पहले तो ये पुर्तगालियों के पास था और ये उन्नीस सौ इकसठ में भारतीय गणतंत्र का इसे हिस्सा बनाया था दोस्तों, ध्यान रखना, ए ऑप्शन हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान में समवर्ती लिस्ट में रखा गया दोस्तों? निम्नलिखित में से कौन, किसे जो है भारतीय संविधान की समवर्ती सूची में रखा गया? जनसंख्या नियोजन को, या जनसंख्या नियोजन और परिवार, परिवार नियोजन दोनों को? जी बिल्कुल दोनों को हो जाएगा। बी ऑप्शन यहाँ पर भी आपका सही सलामत लॉक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सही सलामत लॉक हो जाएगा दोस्तों, ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है, अगला ये पूछ रहा है आपसे, निम्नलिखित में से कौन भारत का लगातार दो बार राष्ट्रपति बना? निम्नलिखित में से कौन जो है भारत का लगातार दो बार राष्ट्रपति बना? R Venkataraman, Rajendra Prasad, V V Giri या राधा कृष्णन। भारत का लगातार दो बार राष्ट्रपति बना वो बने थे भैया राजेंद्र प्रसाद जी। कौन बने थे? राजेंद्र बाबू बने थे भैया, ठीक है, तो ध्यान रखना बी ऑप्शन के साथ चला जाएगा राइट आंसर।
सिक्सटी वन है कि भाई राष्ट्रपति देश में आपात स्थिति की घोषणा निम्नलिखित में से किससे लिखित परामर्श प्राप्त करने के बाद ही कर सकता है? तो संघीय मंत्रिमंडल से या लोकसभा अध्यक्ष से या भारत के मुख्य न्यायमूर्ति से या प्रधानमंत्री से। मतलब कि जो राष्ट्रपति देश में आपात स्थिति लागू करे उससे पहले वो किससे जो है परामर्श प्राप्त करता है लिखित में? तो दोस्तों वो संघीय मंत्रिमंडल से करता है, ठीक है। कौन से? संघीय मंत्रिमंडल से परामर्श, केवल अपने दम पर नहीं, है ना। चलो साहब, संविधान सभा के सम्मुख उसके सामने किसने संविधान की प्रस्तावना प्रस्तुत की थी दोस्तों, ये आपको बताना है। तो सुभाष चंद्र बोस ने या पंडित जवाहरलाल नेहरू ने या स्वामी स्वामी सहजानंद जी ने या इंदिरा गांधी। तो दोस्तों इंदिरा जय सिंह नहीं होगा, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा बी ऑप्शन, है ना, बी ऑप्शन हो जाएगा। बिल्कुल आसान सा है, आसान तो नहीं कह सकते लेकिन है अब तो, है ना। हाँ, स्थानीय एमपी तथा एमएलए गण निम्न में से किसके पदेन सदस्य होते हैं, ये बता दीजिएगा। ग्राम पंचायत के पदेन सदस्य होते हैं या पंचायत समिति के पदेन सदस्य या जिला परिषद के या फिर उपरोक्त सभी। तो दोस्तों एमपी तथा एमएलए गण जो है ना निम्नलिखित में से पंचायत समिति के सदस्य पदेन सदस्य होते हैं, बी ऑप्शन लॉक हो जाएगा। चलो साहब, ये क्वेश्चन न्यू है, बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है, त्रिस्तरीय पंचायत से रिलेटेड है। तो नेक्स्ट है, नेक्स्ट है मौलिक अधिकारों पर निम्न में से किसके द्वारा प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं? मौलिक अधिकारों पर निम्नलिखित में से किसके द्वारा प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं? तो ऐसा कौन कर सकता है? राष्ट्रपति। ये कब से लिखा गया ऐसा ऐसा नहीं लिखा जाता, राष्ट्रपति हो जाएगा, है ना। लेकिन ये तो सही बता रहा हूँ मैं, राष्ट्रपति है, मतलब कि शुद्धिकरण के हिसाब से। बाकी अपना सही उत्तर जो होगा वो उच्च न्यायालय हो जाएगा। फिलहाल सी ऑप्शन के साथ जाएंगे। मौलिक अधिकारों पर निम्न में से किसके द्वारा प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं? उच्चतम न्यायालय के द्वारा लगाए जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में, कौन से क्षेत्र में स्थानीय निकायों पर राज्य सरकार का कोई नियंत्रण नहीं है? निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में स्थानीय निकायों पर राज्य सरकार का कोई नियंत्रण नहीं है? तो दोस्तों ये हो जाएगा नियम निर्धारण। क्या हो जाएगा? नियम निर्धारण हो जाएगा, बिल्कुल। अगला क्वेश्चन, लोकप्रिय प्रभुसत्ता का समर्थन किया था। लोकप्रिय प्रभुसत्ता का समर्थन किसने किया था? रूसो ने, जॉन लॉक ने, थॉमस हॉब्स ने या टी एस ग्रीन ने? सर ये क्वेश्चन हमारे लेवल से बाहर है, लेकिन दोस्तों थोड़ा सा बड़ा भी हो सकता है, ये हार्ड भी हो सकता है हमारे लिए, लेकिन पढ़ा होगा तो ये आसान सा क्वेश्चन डी ऑप्शन लॉक हो जाएगा, ठीक है। अच्छा अगला क्वेश्चन है, किसी आ, किसी अधिनियमित संविधान का सबसे पहले उदाहरण जो है ना वो कौन सा है? सबसे पहला जो उदाहरण है ना वो कौन सा है? किसी अधिनियमित संविधान का सबसे पहला उदाहरण कौन सा है?
अधिनियमी संविधान का सबसे पहला उदाहरण जो है दोस्तों वो है अमेरिकी संविधान। डी ऑप्शन यहाँ पर सही उत्तर माना जाएगा। ठीक है, कौन सा हो जाएगा? डी ऑप्शन हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे थोड़ा सा बड़ा है दोस्तों, और पूछा ये जा रहा है कि भाई जो आ, कितने नंबर है, अड़सठ नंबर क्वेश्चन है। विदेशों को विदेशों को भेजे जाने वाले विभिन्न संसदीय प्रतिनिधि मंडलों के लिए व्यक्तियों का नामांकन निम्न में से कौन करता है? तो दोस्तों राज्यसभा अध्यक्ष करता है या लोकसभा अध्यक्ष या प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति? तो लोकसभा अध्यक्ष करता है दोस्तों। राइट आंसर होएगा आपका, होएगा क्या हो जाए हो जाएगा बी ऑप्शन होएगा। ओके सर, किसी राज्य के राज्यपाल को निम्नलिखित में से किसकी शक्ति निहित है? निहित नहीं, किसकी शक्ति नहीं है? देखिए किसी राज्यपाल, राज्य के राज्यपाल को निम्नलिखित में से किसकी शक्ति नहीं है? विधानमंडल भंग करने की शक्ति नहीं है, विधानसभा की स्थगित करने की नहीं है, या सभा बुलाने की नहीं है, या विधानसभा का सत्वावसान करने की नहीं। तो दोस्तों स्थगित करने की शक्ति नहीं है, बाकी सब कुछ है। विधानसभा को स्थगित करने की शक्ति नहीं है। चलो साहब अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से उच्च न्यायालय की सबसे पहली महिला न्यायाधीश कौन बनी थी? दोस्तों सबसे आसान क्वेश्चन, निम्नलिखित में से उच्च न्यायालय की सबसे पहली महिला न्यायाधीश। क्वेश्चन को एक बार ध्यान से पढ़िएगा। क्वेश्चन ये पूछ रहा है निम्न में से उच्चतम न्यायालय की सबसे पहली महिला मुख्य न्यायाधीश यहाँ पे है ना, क्या है दोस्तों? मुख्य न्यायाधीश है। तो मुख्य न्यायाधीश है तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? आ, लीला सेठ हो जाएगा दोस्तों। क्या पूछा है? उच्चतम न्यायालय की पूछा। अगर सर्वोच्च न्यायालय का पूछा जाए, सर्वोच्च न्यायालय का, तो हम क्या कर लेते हैं दोस्तों? हम कर लेते फातिमा बीबी। यहाँ पे दोस्तों मुख्य न्यायाधीश पूछा है, ठीक है, ध्यान रखना। तो लीला सेठ होगा जो कि हिमाचल प्रदेश की बनी थी। चलो साहब अगला क्वेश्चन है, पंद्रहवीं लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे? पंद्रहवीं लोकसभा के अध्यक्ष दोस्तों जो बने वो कौन बने थे? मीरा कुमार, चरणजीत सिंह अटवाल, के रहमान खान या अरुण जेटली। तो दोस्तों पंद्रहवीं विधानसभा के अध्यक्ष जो बने वो बने मीरा कुमार। ओके सर, ध्यान रखेंगे। चलो आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। भारत में वित्त आयोग के सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है, ये बता दीजिएगा आप। तो भारत में वित्त आयोग के सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो राइट आंसर होगा राष्ट्रपति के द्वारा दोस्तों। राष्ट्रपति मतलब कि बी ऑप्शन है ना। अगला क्वेश्चन, पुदुचेरी को भारतीय संघ में कब शामिल किया गया? जो पुडुचेरी है दोस्तों, फिलहाल हम केंद्र शासित प्रदेश के रूप में जिसे जानते हैं, तो इसको भारतीय संघ में कब शामिल किया गया? बोले सर उन्नीस और जब सर एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को जब राजस्थान पूर्ण रूप से अस्तित्व में आया, उस समय पुडुचेरी को भी भारतीय संघ में शामिल किया था सर। डी ऑप्शन फिलहाल के लिए हम लॉक करेंगे। चलो साहब नंबर 74, निम्न में से किस समिति का पदेन अध्यक्ष लोकसभा का अध्यक्ष होता है? निम्न में से कौन सी समिति का जो पदेन अध्यक्ष होता है वो लोकसभा का अध्यक्ष ही होता है? तो दोस्तों प्राकलन समिति का नहीं होता, विशेषाधिकार समिति नहीं होगा, लोक लेखा भी नहीं होगा, नियम समिति हो जाएगा। और नियम समिति फिलहाल अपना किस ऑप्शन में? ए ऑप्शन में। राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है दोस्तों? ये लो साहब, राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? देखिए राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति तो भैया राज्यपाल करता है। कौन करता है? राज्यपाल ही करता है, और तो कौन करेगा, है ना। चलो साहब नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे। राज्यसभा जो है ना कब भंग होती है दोस्तों? ये छः साल बाद होती है या फिर छः चार साल बाद या संकट काल में या कभी नहीं। राज्यसभा कब भंग होती है? होती है क्या कभी? आई थिंक नहीं, है ना। तो दोस्तों डी ऑप्शन के साथ जाएंगे सभी। अगला क्वेश्चन है, भारत में मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से क्या होगा? नंबर सतहत्तर, भारत में मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी है? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा, भारत में मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी है? वो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है। किसके प्रति है? लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान द्वारा मौलिक अधिकार दिए गए हैं। भारतीय संविधान द्वारा मौलिक अधिकार दिए गए हैं तो दोस्तों ये समस्त देशवासियों को दिए गए हैं, है ना। तो बी ऑप्शन सभी का सही उत्तर माना जाएगा, क्योंकि सारे के सारे भाई बहन बी ऑप्शन ही बताएंगे। चलो इसको अगला करते हैं। और ये क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है। पंद्रहवीं लोकसभा में अनुसूचित जाति के उम्मीदवारों के लिए कितने स्थान आरक्षित हैं? तो दोस्तों 84 हो जाएगा आपका राइट आंसर। क्या हो जाएगा? 84। ठीक है, चलो साहब अगला क्वेश्चन बताते हैं आपको। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, संसद की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता जो करता है ना वो कौन करता है? ये आसान है भैया, ये बहुत आसान है। संसद की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता जो करता है ना वो <coughs> सी ऑप्शन लॉक हो जाएगा। कौन करता है? सी ऑप्शन लॉक हो जाएगा, लोकसभा अध्यक्ष करता है। ठीक है, <coughs> सॉरी मैं आपको दो तीन क्वेश्चन और दे देता हूँ। भारत गणतंत्र कब बना दोस्तों? भारत जो है ना गणतंत्र कब बना? सबसे आसान क्वेश्चन है, सबसे आसान क्वेश्चन है। भारत हम, हम जो है ना गणतंत्र कब बने थे दोस्तों? मतलब कि हमारे भारत में संविधान कब लागू हुआ था, गणतंत्र रूप से हम कब जीने लगे थे? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास।
भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य कब सम्मिलित किया गया दोस्तों? भारतीय संविधान में जो मौलिक कर्तव्य सम्मिलित किए गए ना, और एक बड़ा कन्फ्यूजन ये भी आता है आजकल कि कुल मौलिक कर्तव्य है कितने अपने संविधान, मौलिक कर्तव्य कितने दोस्तों, कौन बताएंगे? मैं आज ये आपसे पूछना चाहूँगा, कौन बताएंगे मौलिक कर्तव्य कितने हैं? बाहर आके कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर बताना। तो इन मौलिक कर्तव्य को उन्नीस सौ छिहत्तर में इसको ऐड किया था, लेकिन है कितने ये बताना बहुत ज़रूरी है। नंबर 84 है, कौन सी धारा संसद और राज्य विधानमंडलों में अनुसूचित जातियों के लिए सीटों का आरक्षण बताती है? कौन सी धारा विधान संसद व राज्य विधानमंडलों में अनुसूचित जातियों के लिए सीटों का आरक्षण बताती है? <coughs> सॉरी, धारा 330, 332, ठीक है, ओके सर। चलो आगे बढ़ते हैं, एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। और पंचायती राज प्रणाली में महिलाओं के लिए कितनी प्रसिद्ध, पंचायती राज प्रणाली में <coughs> रिस्की मामला है भैया, स्टार्ट हो जाए तो रोके ना। चलो ये लास्ट क्वेश्चन है, पंचायत राज प्रणाली में महिलाओं के लिए कितनी प्रतिशत सीटें आरक्षित है? तो यहाँ पे फिलहाल आपका राइट आंसर 33% हो जाएगा, है ना। चलो लास्ट क्वेश्चन दे रहा हूँ, मात्र एक क्वेश्चन दे रहा हूँ दोस्तों, जिसका आंसर आपको देना है बारह के कमेंट सेक्शन में। बाकी क्वेश्चन अपन कल पढ़ लेंगे। सामाजिक समता से आपको क्या अभिप्राय है, ये इसके बारे में आप क्या समझते हैं ये बता दीजिएगा। एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे पूछे जा सकते हैं, तो बिल्कुल इसका जवाब, सही जवाब जो आपको पता है वो बता देना है आपको बाहर आके। वीडियो अच्छी अच्छी लगी हो तो, अच्छी अच्छी लगी हो तो लाइक वाइक कर लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और फिर मिलते हैं रात्रि क्लास में। सुबह की क्लास मैंने आपको बताया, फ़िलहाल मैं कंफर्टेबल नहीं हूँ सुबह की क्लास देने में, लेकिन जैसे जैसे दे रहा हूँ, है ना। और चलिए, तो रात्रि की क्लास अपनी राजस्थान जीके की होगी दोस्तों, और राजस्थान जीके में भी आप सभी का स्वागत रहेगा। शेयरिंग करके आना है आप सभी को। चलिए साहब, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार, जय हिंद, वंदे मातरम। लेकिन बता दूं, Rajasthan classes dot in dot in उस वेबसाइट पर आपको सारा कंटेंट मिल रहा है फ्री में दोस्तों। एक बार जाके देखिए, टेस्ट 20 टेस्ट लगभग अपलोड हो चुके हैं, 20 टेस्ट आपने नहीं दिए, दे दीजिएगा। उसके बाद हिंदी के भी पीडीएफ अब आज से स्टार्ट होने लग गए हैं आपके लिए। कल या परसों में आपको 1 तारीख को राजस्थान जीके के जो मेरे खुद के द्वारा जो हस्तलिखित नोट्स हैं वो भी आपको प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे, 1 तारीख से पहले ही करवा दिए जाएंगे, ठीक है। तो आप बस वहाँ पे एक्टिव रहिए, अलाउ का ऑप्शन आता है उसको अलाउ कर लेना, वेबसाइट ओपन करते हो तो तब आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। सभी का धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।